बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ tawa kaleji की recipe. तो अगर आपको ये Recipe पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी हिट कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको आसानी से मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। tawa kaleji बनाने के लिए मैंने सबसे पहले जो चिकन की kaleji है उसे पानी में बॉईल कर लिया है। उसमें एक चम्मच मैंने सिर्फ विनेगर का यूज़ किया है और उसका सारा ब्लड जो है वो निकल चुका है। अब मैं तवे पर यहाँ पर ऑयल ऐड कर दूँगी और उसके साथ मैं ऐड कर दूँगी प्याज। तो मैंने यहाँ पर एक प्याज को चॉपर में चॉप कर लिया है और बस हमें इसे अच्छे से गोल्डन फ्राई कर लेना है। प्याज जो है वो जल्दी जल्दी से फ्राई होने लग जाए, इसके लिए हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी दो चुटकी जितना नमक, क्योंकि मैं थोड़ी सी क्वांटिटी में बना रही हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं प्याज जो है वो हमारी अच्छे से फ्राई होना शुरू हो चुकी है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसे हम अच्छे से भून लेंगे ताकि इसकी जो कच्ची स्मेल होती है वो निकल जाए। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी एक मीडियम साइज़ का टमाटर, इसे भी मैंने चॉप कर लिया है और अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है इसे भी। तो अभी आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से हम इसको गला लेंगे ताकि प्याज, टमाटर और अदरक लहसुन सब एक साथ मिल जाए और अच्छे सा मसाला जो है वो तैयार हो जाए। तो बस इसी तरीके से हमें अच्छे से इसे मिक्स करते जाना है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी धनिया पाउडर आधा छोटा चम्मच, हल्दी पाउडर ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर भी अपने टेस्ट के हिसाब से आप ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आधा छोटा चम्मच ही ऐड करूँगी और साथ ही मैं ऐड कर देंगे गरम मसाला पाउडर। तो बिल्कुल थोड़ा सा मैं गरम मसाला पाउडर इसमें ऐड कर दूँगी, एक फ्लेवर इसका बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है इससे।
और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मसाले जले ना, इसके लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे ताकि मसाले जो है वो जले ना। तो बस अभी आप देख सकते हैं कितने अच्छे से जो है वो मसाले सारे कुक हो रहे हैं हमारे। बस इसी तरीके से करते हुए हमें दो से पाँच मिनट तक के लिए इसे पका लेना है ताकि इसका सारा पानी जो है वो खुश्क हो जाए, ड्राई हो जाए। तो अभी आप देख सकते हैं कितना सारा जो पानी था वो पूरा ड्राई हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ा पानी और डाल दूँगी ताकि मसाले जो है वो और अच्छे से बिल्कुल गल गल जाए टमाटर और प्याज। तो अभी आप देख सकते हैं कितने अच्छे से जो है वो मसाला तैयार हो चुका है। बस पूरी जो ट्रिक है इसको भूनना ही है तवे पर ये मसालों को, इससे ही इसका फ्लेवर जो है वो अच्छे से निकल कर आता है। अब जो मैंने kaleji को बॉईल कर लिया था वो kaleji हम इसमें ऐड कर देंगे और अब इसे हम अच्छे से भून लेंगे ताकि जो kaleji तो पहले से गली हुई है क्योंकि मैंने इसे बॉईल भी कर लिया है, इसे सिर्फ हमें मसाले में भूनना है अभी। तो बस आप देख सकते हैं कितने अच्छे से जो है वो हम बिल्कुल धीरे धीरे एक एक kaleji को अच्छे से भून रहे हैं ताकि दोनों साइड से इस पर मसाला लग जाए। और अब इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो पानी यहाँ पर ऐड करूँगी मैं आधा कप के करीब और बस इसे हम लो पर छोड़ देंगे दस मिनट के लिए ताकि जो मसाला है सारा आपस में मिल जाए, kaleji पर लिपट जाए और ये जो पानी जितना भी हमने इसमें डाला है पूरा पानी ड्राई हो जाए। और इसी से हमारी जो पानी में जो भाप बनेगी उससे हमारी kaleji जो है वो और सॉफ्ट हो जाएगी, बिल्कुल नरम हो जाएगी। तो 10 मिनट के लिए हम इसे लो टू मीडियम पर ही पकने देते हैं। तो बस इसी तरीके से जो है वो पूरी kaleji का जो पानी है सारा ड्राई कर लेना है और फिर इसे गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं आप रोटी के साथ, चावल के साथ या फिर पराठे के साथ। तो अगर आपको ये Recipe पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को भी ज़रूर से लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट Recipe में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।